अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel cooking with Sehrish. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तो आज हम बना रहे हैं ramzanspecial दही बड़े। तो शुरू करते हैं। इसके लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। इसमें हमने लिया है चाट मसाला, धनिया पुदीना और सब्ज़ मिर्च की चटनी है हमारे पास, प्याज है, टमाटर है और कुछ हमने सब्ज़ मिर्चें कट करके रखी हुई हैं। ये हमारे पास पापड़ी है और ये हमने फुल्कियाँ जो भिगो के रखी हुई थी और साथ में हमने ले लिए हैं आलू जो कि हमने बॉयल करके कट कर लिए थे। तो अभी हमने एक बाउल लिया, इसके अंदर ऐड करते हैं हम अपने दही बड़े भलियाँ जो हमने भिगो के रखी हुई थी, अच्छी तरह सोक करके हमने निकाली और अभी हम ऐड कर रहे हैं इसके अंदर अपने पोटैटो आलू। तो मैं जो है तकरीबन एक बाउल रेडी कर रही हूँ, तो इसलिए जो है मैं इसके हिसाब से ही क्वांटिटी डालूँगी। तो ये बहुत ही मज़ेदार से दही बड़े, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह रमज़ान में आप इंजॉय करेंगे। तो ये हमारे एरिया के जो है ना एक स्पेशल टाउनशिप के दही बड़े हैं, तो उनकी ये रेसिपी है। होप सो आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। तो अभी हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं अनियन, और अनियन का ये जो आपको साइज़ और जो आपको राउंड में आ रहा है ये स्पेशल जो है आपको दही बड़ों में ऐड करने हैं। कटिंग से जो है ना आपकी एक तो खाने की लुक और ऊपर से टेस्ट में बहुत ही फ़र्क पड़ता है। और अभी हम ऐड कर रहे हैं इसके अंदर टमाटर जो कि मैंने छोटे छोटे से कट कर लिए थे क्यूब। अभी हम ले रहे हैं योगर्ट, फुल फैट ले रहे हैं। हमने इसको अच्छी तरह से बीट कर लिया है और अब हम इसको दही बड़ों के ऊपर फुली जो है स्प्रेड कर देंगे। इस योगर्ट में सिर्फ जो है मैंने साल्ट ऐड किया है और कुछ भी ऐड नहीं किया और इसको अच्छी तरह से बीट किया। और जब भी आप कभी दही बड़े बनाएं तो कोशिश करें कि फुल क्रीम लें आप, फुल फैट आप लें योगर्ट। और अगर आप तो वैसे घर में बनाते हैं तो कोशिश करें इसके अंदर थोड़ी सी क्रीम ऐड कर दें। तो यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं अपना स्पेशल चाट मसाला और यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मैं इसके अंदर साल्ट। और साल्ट आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं क्योंकि it's depend करता है कि आपके जो चाट मसाला उसमें कैसा साल्ट है या आपने चटनी में साल्ट डाला है, तो मैं अपना हिसाब से डाल रही हूँ, आपको जितना मुनासिब लगता है आप डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ धनिया पुदीना और सब्ज़ मिर्च की स्पेशल चटनी। और मेरा ख्याल है कि इसके बगैर जो है ना दही बड़े कंप्लीट नहीं होते। आप कुछ भी डाल दें, अगर धनिया पुदीने की चटनी अगर दही बड़ों में ना हो तो दही बड़े कभी भी कंप्लीट नहीं होते। और यहाँ पे हम ऐड कर रहे हैं पापड़ी। ये पापड़ी भी मैंने घर में बनाई हुई है और मैंने फ्रीज़ की हुई थी। और जब मुझे कभी दही बड़े या चना चाट वगैरह बनाना होता है तो मैं इसको फ्राई करके तो, तो पापड़ी बना के मैं यूज़ कर लेती हूँ। तो ये रमज़ान अब आ रहा है तो इंशाल्लाह अभी भी बना के रखूँगी और इसकी रेसिपी जो है वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। और यहाँ पे मैंने डाल रही है पापड़ी अपनी सारी डिश के अंदर, क्योंकि पापड़ी जो है वो सॉफ्ट हो जाती है तो बेटर है कि आप जो है सिर्फ सर्व करते वक्त भी एक्स्ट्रा साथ रखें, क्योंकि जिसको ज़रूरत होगी वो साथ साथ डाल सके। और ये देखिए मेरी माशाल्लाह मेरा प्लेटर भर चुका है।
और अभी हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। जो मेरे थोड़े टमाटर थे, जो मैंने थोड़े से बचा के रखे थे, वो मैं इसके ऊपर डालूँगी गार्निश के लिए, ताकि लुक वाइज ये अच्छे लग सकें। और वैसे भी दही बड़ों के अंदर एक तो प्याज और दूसरा टमाटर की क्वांटिटी जो है वो इसका टेस्ट जो है वो दोबाला कर देती है। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ इसके अंदर ग्रीन चिली, और ये मेरे पास तेज़ वाली ग्रीन चिली है तो इसलिए मैंने क्वांटिटी जो है वो कम रखी है। लेकिन अगर आपके पास पाकिस्तानी मिर्च या दूसरी मिर्च हो ग्रीन वाली तो आप वो कट करके डालें, उससे टेस्ट बहुत ही मज़े का आएगा। तो मुझे तो स्पाइस की वजह से ये कम डालनी पड़ी। अभी जो मेरे पास बचे हुए प्याज थे वो मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। और साथ ही मैं इसको खूबसूरत दिखाने के लिए इसके ऊपर मैं रखूँगी धनिया और पुदीना, ताकि ये दिखने में बहुत खूबसूरत लग सके। और इंशाल्लाह खाने में तो ये बहुत ही मज़ेदार होंगे। तो होप सो फ्रेंड्स आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगेगी तो प्लीज़ अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और वीडियो को फुल देखिएगा। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दुआओं में याद रखिएगा, फिर इंशाल्लाह मिलेंगे।